नमः संस्कृताय मित्रों, चंद्रा इंस्टीट्यूट के यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं अखिलेश सर आज आप लोगों से संस्कृत भाषा शिक्षण से संबंधित प्रश्नों की चर्चा करता हूँ। TET, CTET, MP TET, Rajasthan TET. आप सभी लोग घर बैठे ही तैयारी शुरू करें। और जैसा कि मैंने आपसे कहा कि 25 परसेंट इस समय पर चंद्रा इंस्टीट्यूट की तरफ से डिस्काउंट चल रहा है, आप सभी लोग ऑनलाइन क्लास ले सकते हैं। आइए हम शिक्षण के प्रश्नों की चर्चा करते हैं। प्रश्न संख्या एक में लिखा हुआ है कि संस्कृत भाषा शिक्षणे अनुवाद विधि कह उच्यते। संस्कृत भाषा शिक्षण में अनुवाद विधि को किसने कहा है? कह माने कौन, उच्यते माने कहा, क्या कहा जाता है? सूत्र विधि, व्याकरण विधि, भंडारकर विधि, पारायण विधि। संस्कृत भाषा शिक्षण में अनुवाद विधि को एक किस नाम से जाना जाता है, किस दूसरे नाम से जाना जाता है, यह बात कही जा रही है। तो देखिए, अनुवाद विधि को भंडारकर विधि के नाम से भी जाना जाता है। अर्थात संस्कृत भाषा शिक्षण में अनुवाद विधि को हम भंडारकर विधि भी कह सकते हैं, न कि सूत्र विधि, न व्याकरण विधि और न ही पारायण विधि। क्या कह सकते हैं? भंडारकर, क्योंकि भंडारकर महोदय जी ने अनुवाद विधि के प्रवर्तक हैं, हाँ, इसलिए इनको, इसलिए अनुवाद विधि को भंडारकर विधि के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, प्रश्न संख्या दो की बात करते हैं कि कुशाग्र सामान्य मंदबुद्धि छात्राणां कृते कः सिद्धान्तः समुपयुक्तः। कुशाग्र बुद्धि के छात्रों को, सामान्य बुद्धि के छात्रों को और मंद बुद्धि छात्रों के लिए कह सिद्धांतः समुपयुक्त है, कौन सा ऐसा सिद्धांत है जो अच्छा होता है? मतलब तीव्र बुद्धि, मंद बुद्धि और सामान्य बुद्धि, फर्स्ट सेकंड थर्ड, इन तीन ग्रेड की जो माइंड होती है, ऐसी बुद्धि वाले छात्रों के लिए कौन सा सिद्धांत सबसे अच्छा है? वैयक्तिक भिन्नतायाः सिद्धांतः, अनुपात क्रमयोश्च सिद्धांतः, समवाय सिद्धांतः, मौखिक कार्यस्य सिद्धांतः। देखिए, इसमें मौखिक कार्य का सिद्धांत जो होता है वह तीनों प्रकार के छात्रों में नहीं सम्मिलित किया जाएगा। समवाय सिद्धांत भी नहीं इनके लिए अच्छा होता है और अनुपात क्रम का सिद्धांत भी अच्छा नहीं होता है। इनके लिए वैयक्तिक भिन्नता या सिद्धांत, वैयक्तिक व्यक्तिगत भिन्नता का जो सिद्धांत है, यही सिद्धांत जो होता है कुशाग्र सामान्य बुद्धि छात्रों के लिए यह सिद्धांत उपयुक्त होता है। व्यक्तिगत भिन्नता वाले छात्रों को उनकी कमियों को जान करके उनकी समा उनकी समस्या समाधान करना ही यह वैयक्तिक भिन्नता यह सिद्धांत का अनुपालन करता है। ठीक है, चलिए हम आगे चलते हैं।
आगे लिखा हुआ है कि संस्कृत भाषा शिक्षणे प्रथमं मौखिक कार्य ततः लिखित कार्य च भवेत् इत्यस्य संस्कृत भाषा शिक्षण सिद्धांतः कः। संस्कृत भाषा शिक्षण में संस्कृत भाषा संस्कृत भाषा शिक्षण में प्रथम माने पहले मौखिक कार्य होता है, ततः लिखित कार्य च भवेत्, उसके बाद लिखित कार्य होना चाहिए। इत्यत्र संस्कृत भाषा शिक्षण सिद्धांतः कः, ऐसा कौन सा संस्कृत भाषा शिक्षण का सिद्धांत है, ऐसा वह कौन सा संस्कृत भाषा शिक्षण का सिद्धांत है कि जो संस्कृत भाषा शिक्षण में पहले मौखिक कार्य उसके बाद लिखित कार्य होना चाहिए। तो इसमें अनुपात, अनुपातस्य क्रमस्य च सिद्धांत है, अनुपात और क्रम के सिद्धांत का अनुपालन करता है। रुचि का सिद्धांत नहीं, न बहुमुखी सिद्धांत और न ही सक्रियतायाः सिद्धांत, न ही सक्रियता का सिद्धांत। पहले मौखिक कार्य हो अनुपात के क्रम से, जैसे बोलना, पढ़ना, लिखना, सुनना, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। तो पहले मौखिक फिर लिखित, तो मौखिक के बाद लिखित होगा तो अनुपात और क्रम का सिद्धांत, ये अनुपात और क्रम का सिद्धांत होना चाहिए, ठीक है। तो सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, इस क्रम से तो अनुपात और क्रम के सिद्धांत। सीधी सी बात है, पहले छात्र को मौखिक कार्य उसके बाद फिर लिखित कार्य, ठीक है। अब हम प्रश्न संख्या चार की बात करते हैं। प्रश्न संख्या चार में लिखा हुआ है कि पूर्व ज्ञानात् परम नवीनम ज्ञानम प्रदेयम इत्यत्र शिक्षण सिद्धांतस्य किम सूत्रम। पूर्व ज्ञानात्, पूर्व ज्ञान से, पर माने बाद में, नवीन ज्ञान प्रदेयम माने देना चाहिए, इत्यत्र माने यहाँ, यहाँ शिक्षण सिद्धांतस्य किम सूत्रम, यहाँ शिक्षण सिद्धांत का कौन सा सूत्र है कि पूर्व ज्ञान से, पूर्व ज्ञान के बाद नवीन ज्ञान बताना चाहिए, पूर्व ज्ञान से नवीन ज्ञान प्रदान करना चाहिए। यहाँ ऐसा शिक्षण का सिद्धांत कौन है? सूक्ष्मात् स्थूलम प्रति, सूक्ष्म से स्थूल के प्रति नहीं होगा। ज्ञात, ज्ञातात अज्ञातम प्रति, देखिए ज्ञातात अज्ञातम प्रति, सीधी सी बात है, पहले पूर्व ज्ञानात ज्ञात, पूर्व ज्ञानात मतलब ज्ञात, छात्र जो पहले जाना, जान रहा है, छात्र जैसे जो कुछ भी जान रहा है, पहले उस ज्ञान को पूछ करके उससे पूर्व ज्ञान से नवीन ज्ञान की ओर, अर्थात जो जानता है उसके बाद जो नहीं जानता है, जो नहीं जान रहा है उसके लिए वह नवीन ज्ञान हुआ कि नहीं। जैसे छात्र पंखा जानता है, छात्र जो है पंखा जानता है, लेकिन वह संस्कृत में व्यजनम नहीं जानता है, व्यजनम नहीं जानता है। अब पंखा उसके लिए ज्ञात है और व्यजनम उसके लिए अज्ञात है, अर्थात पूर्व ज्ञानात क्या है? पंखा है, और नवीन ज्ञात, नवीन ज्ञान क्या है? व्यजनम है। तो यहाँ ज्ञात से अज्ञात के प्रति, अर्थात इसका बी सही होगा। जो जान रहा है उसके बाद जो नहीं जान रहा है, जब उसको आप बताएंगे तो छात्र के लिए वह नवीन ज्ञान होगा, अर्थात पूर्व ज्ञान से उसके बाद नवीन ज्ञान को देना चाहिए। यह शिक्षण का सिद्धांत का कौन सा सूत्र है? तो ज्ञातात अज्ञातम प्रति, ज्ञात से अज्ञात के प्रति, ठीक ना। संश्लेषण से विश्लेषण नहीं, कठिन से सरल की ओर नहीं, और सूक्ष्म से स्थूल की ओर नहीं, ठीक है। प्रश्न संख्या छः की बात करते हैं। प्रश्न संख्या छः में लिखा हुआ है कि गुरुमुखम इति साधनम विद्यते। गुरुमुख ऐसा साधन कहाँ विद्यमान होता है? गुरुमुख ऐसा साधन कहाँ विद्यमान होता है? प्रश्न संख्या पाँच की बात करते हैं। तो देखिए गुरुमुख कहाँ होता है? श्रवण कौशल में। गुरुमुख जो गुरु की वाणी होती है, जो प्राचीन शिक्षण पद्धति है हमारी, जो गुरुकुल परंपरा है, उसमें गुरुमुख से निकली हुई वाणी को हम श्रवण कौशल के माध्यम से ही ग्रहण करते हैं, ठीक ना। न कि भाषा कौशल, न लेखन कौशल और न ही पठन कौशल, श्रवण कौशल, श्रवण कौशल। गुरुमुख ऐसा साधन कहाँ विद्यमान है? तो वह है श्रवण कौशल में, ठीक है। प्रश्न संख्या छः की बात करते हैं तो संस्कृत अध्यापन से श्रव्य दृश्य साधनम विद्यते। संस्कृत अध्यापन में श्रव्य दृश्य साधन कौन सा है? तो दूरदर्शन है, प्रतिकृति नहीं है, श्यामपट्ट नहीं है, ध्वनि अभिलेख भी नहीं है, वह क्या है? दूरदर्शन है, ठीक है। प्रश्न संख्या सात की बात करते हैं। प्रश्न संख्या सात में लिखा हुआ है कि संस्कृत भाषा शिक्षण समय नगरस्य भौगोलिकी स्थितिम अवगन्तुं कस्य अधिगम साधनस्य प्रयोगः कर्तुं शक्यते। सीधी सी बात है, संस्कृत भाषा शिक्षण में नगर का भौगोलिक स्थिति को जानने के लिए किस अधिगम साधन का प्रयोग किया जाना चाहिए? किसी छात्र को अगर हम अपने नगर की भौगोलिक स्थिति को बताएंगे तो नगर की भौगोलिक स्थिति को बताने के लिए हम सीधी सी बात है कि मानचित्रों का प्रयोग करेंगे। मानचित्र के माध्यम से ही तो मानचित्र के माध्यम से ही हम छात्र को उस नगर की भौगोलिक स्थिति को बताएंगे। रेखा चित्र से तो बताएंगे नहीं, पत्रक से बताएंगे नहीं, श्यामपट्ट से हम बताएंगे नहीं, ठीक है ना। तो किससे हम बताएंगे उस भौगोलिक स्थिति को? उस भौगोलिक स्थिति को हम मानचित्र के माध्यम से बताएंगे। मानचित्र, मानचित्र से ही हम बच्चे को बताएंगे कि देखो यहाँ पर इलाहाबाद है, देखो यहाँ पर ये गंगा जी हैं, देखो यहाँ पर ये लाल किला है, हाँ सॉरी यहाँ पर देखो अकबर का किला है, यहाँ हनुमान जी का मंदिर है, इत्यादि बातें हम मानचित्र के माध्यम से छात्रों को समझा देंगे और छात्र बड़े आसानी से उसको समझ जाएंगे, ठीक है ना। तो नगर की भौगोलिक स्थिति को जानने के लिए हम किस अधिगम साधन का प्रयोग करते हैं? तो मानचित्र का प्रयोग करते हैं।
प्रश्न संख्या आठ की बात करते हैं। प्रश्न संख्या आठ में लिखा हुआ है कि पाठ्य पुस्तकस्य पाठ्यपुस्तकस्य स्थानं शिक्षण महत्वपूर्ण विद्यते। पाठ्यपुस्तक का स्थान शिक्षण में महत्वपूर्ण होता है। पाठ्य पुस्तकों का स्थान जो है वह शिक्षण में महत्वपूर्ण होता है। क्यों महत्वपूर्ण होता है? पहला नंबर तो बालकानां ज्ञानस्य सीमायाः विस्ताराय, बालकों के ज्ञान के सीमा का विस्तार करने के लिए। बात सही है, पाठ्य पुस्तक अगर नहीं होगी तो बालकों के ज्ञान की सीमा का विस्तार हम कैसे करेंगे। दूसरी बात, व्यवहारिक ज्ञान से संपादना है, व्यवहारिक ज्ञान को संपादन करने के लिए अर्थात प्रदान करने के लिए, यह भी बात सही है। छात्रेषु स्वाध्यायं प्रति रुचि उत्पादनाय, छात्रों में स्वाध्याय स्वतः अध्ययन के प्रति रुचि उत्पादन करने के लिए यह भी पाठ्य पुस्तक का सबसे बड़ा महत्वपूर्ण रोल होता है, अर्थात सबसे महत्वपूर्ण भूमिका होती है। छोटे छोटे छात्र जो होते हैं वो चित्रों को देख करके बड़े बड़े आसानी ढंग से पढ़ते हैं, ठीक है, अर्थात इसका ऑप्शन सभी सही होगा, ठीक है ना। तो प्रश्न संख्या आठ में डी सही है। प्रश्न संख्या नौ की बात करते हैं तो प्रश्न संख्या नौ में लिखा है कि शिक्षण विधीनां समीकरणे शिक्षा स्तरस्य उन्नतिकरणे च सहायकं भवति। शिक्षण विधि शिक्षण विधि में शिक्षण विधि के समीकरण में शिक्षा का जो स्तर है और उसके उन्नति करने में सहायक होता है। शिक्षण विधि के समीकरण में समीकरण में और शिक्षा स्तर का और उसकी उन्नति करने में क्या सहायक है? पाठ्यपुस्तक नहीं, गृह कार्य नहीं, अध्यापन नहीं, मूल्यांकन। देखिए, शिक्षण विधि के समीकरण में शिक्षा के स्तर को उन्नत करने के लिए मूल्यांकन सबसे बड़ी चीज़ होती है। अगर छात्रों, छात्र जितना पढ़े हैं अगर उनका मूल्यांकन नहीं करेंगे तो हम यह नहीं पता कर पाएंगे कि छात्र कित, की कितनी उन्नति हुई है। तो इस शिक्षा को स्तर बढ़, शिक्षा का स्तर बढ़ाने के लिए हमको मूल्यांकन करना सबसे बड़ा ज़रूरी चीज़ होता है, इसलिए यह सहायक है। तो इसमें प्रश्न संख्या नौ में बी सही होगा, ठीक है। प्रश्न संख्या दस की बात करते हैं। प्रश्न संख्या दस में लिखा हुआ है कि छात्राणाम गृह कार्य से मूल्यांकन भवितुम शक्नोति, छात्रों के गृह कार्य का मूल्यांकन होना चाहिए, ठीक है। तो बाह्य मूल्यांकन के द्वारा नहीं, साक्षात्कार के द्वारा नहीं, आंतरिक मूल्यांकन के द्वारा होना चाहिए, न कि संभाषण के द्वारा। छात्रों के गृह कार्य का मूल्यांकन होना चाहिए आंतरिक मूल्यांकन के माध्यम से, ठीक है ना, न कि बाह्य मूल्यांकन से और न ही साक्षात्कार के माध्यम से और न ही संभाषण के माध्यम से, ठीक है मित्रों। आज इतना ही, आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। और Chandra Institute की तरफ से आप सभी लोगों को <clears throat> घर बैठे तैयारी करने के लिए, घर बैठे तैयारी करने के लिए यह सुविधा दी है और इसके लिए सबसे बड़े धन्यवाद के पात्र हैं आकाश जी और रजत जी, जिन्होंने इस गर्मी में लॉकडाउन की स्थिति में आप सभी को क्लास देने के लिए बड़ा ही सहयोग और बड़ा ही मेहनत कर रहे हैं। अगर यह वीडियो आप लोगों को समझ में आया होगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। नमः संस्कृताय। घर पर रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।